नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे तीन दिसंबर की shift 1 का पेपर। ठीक है, ऑलमोस्ट हम लोग एंडिंग की तरफ हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, इसको भी फिनिश करते हैं और देखते हैं कैसे क्या सवाल पूछे गए थे। पहला सवाल कह रहा है, धातु की एक विशाल गोलाकार गेंद की त्रिज्या 12 सेंटीमीटर है, इसकी बाहरी सतह पर पेंट किया जाना है। सात रुपये प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से पेंटिंग की लागत क्या होगी? अब देखो गोलाकार गेंद है, यानी कि गोले का हमें क्या चाहिए, कर्व सरफेस एरिया, तो वो क्या होगा, फोर पाई आर स्क्वायर होगा। यानी कि रेडियस हमको बारह दे दी थी, बाईस बटे में सात हो जाएगा, इंटू में बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस हो जाएगा। अब सात रुपये प्रति स्क्वायर सेंटी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर था ना, इसमें सात का गुणा कर दो, आंसर आ जाएगा। सात से सात कैंसिल आउट हो गया, इधर चार दूनी आठ हो गया, आठ चौक बत्तीस, यानी कि यूनिट डिजिट हमें दो चाहिए थी, आंसर लगा दो बस। ठीक है, अगला सवाल करें। चलो फिर, तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या और तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या का योगफल क्या है? तो देखो हमने आपको कुछ चीजें बताई थी। देखो सबसे छोटा अभाज्य नंबर दो हो गया, वो भी इवन नंबर, ऑड में सबसे छोटा तीन हो गया, दो दो अंकों का ग्यारह हो गया, दो अंकों का सबसे बड़ा सत्तानवे हो गया, तीन अंकों का सबसे छोटा और तीन अंकों का सबसे बड़ा, ठीक है, चार अंकों का सबसे छोटा, ये हम लिख दे रहे, बार बार लिखेंगे तो कुछ ना कुछ तो दिमाग में जाएगा ही। चार अंकों का सबसे बड़ा हो जाएगा पांच अंकों का, यहाँ तक अभी तक पूछा गया, अभी तक मुझे सवाल मिले हैं, और पांच अंकों का सबसे बड़ा हो जाएगा फोर टाइम नाइन वन। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए, सारे अभाज्य नंबर हैं। कभी कभी पूछ देता है सबसे छोटा ऑड अभाज्य नंबर कौन सा है, तो वो आंसर होगा तीन। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना, ये पूछे जाते हैं। कह रहा था तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या, सबसे छोटी क्या है, वन जीरो वन है, और तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या क्या है, नाइन नाइन सेवन है। जोड़ देंगे तो सात एक आठ यूनिट डिजिट से काम हो गया, नौ करेंगे नौ एक दस हो गया, आंसर लगा दो। ठीक है, ये याद कर लो, निकालना इतना आसान नहीं है कि जैसे आप कुछ भी बना के कर दोगे। वैसे एक सौ एक तो निकाल लोगे, नाइन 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 सेवन पर इतनी जल्दी नहीं पहुंच पाते। ठीक है, अगला सवाल, एक लड़का अपने घर से स्कूल इतनी की चाल से जाता है और इतनी की चाल से वापस आता है, औसत चाल। देखो दो स्पीडें दी जाएं, डिस्टेंस कांस्टेंट हो तो दो एवरेज स्पीड का formula two x y x plus का वाई, दो गुणे में पचास बटे में पंद्रह हो गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच, यानी कि तीन छः अठारह, दो बटे में तीन किलोमीटर प्रति घंटा आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, प्रकाश एक कार्य को अठारह दिनों में, यदि मुकेश प्रकाश से दोगुनी तेज से कार्य करता है तो एक साथ कार्य करते हुए कार्य को पूरा करने में कितना समय लगेगा? अब देखो प्रकाश अठारह दिनों में करता है, प्रकाश की इफिशियंसी एक है, अब दोनों को मिलकर करना है, भाग तीन छः अठारह कर दो। अब आपको ये बेसिक लिखना नहीं है कि मुकेश और फिर प्रकाश लिख रहे, फिर एक और दो लिख रहे, फिर आप टोटल वर्क लिखोगे, ये सब करने में टाइम जाता है और टाइम आपको बचाना है। बचेगा कैसे? इजी सवाल से ही बचेगा, हार्ड सवाल पे आज तक कोई नहीं बचा पाया तो आप क्या बचाएंगे। ठीक है, क्योंकि उस पर हमें टाइम देना है, हमें किससे करवाना, अच्छा दोनों मिलके तो तीन के भाग कर दो।
तो ये चीज़ ध्यान रखना, इजी सवाल पे आप टाइम बचा सकते हैं, हार्ड सवाल पे टाइम नहीं बचता, उनमें टाइम लगाना ही पड़ता है। एक इलेक्ट्रिक बाइक एक लाख रुपए में उपलब्ध है, एक ग्राहक को इतने का डाउन पेमेंट देना होगा, इसके बाद चार बराबर किस्तें देनी होगी। यदि ब्याज की दर 25% वार्षिक साधारण ब्याज है तो चार वार्षिक किस्तों की गणना करें। अब देखो एक लाख था, यानी कि एक दो तीन चार पाँच, उसमें से बीस आठ सौ हमने पे कर दिया, तो जीरो जीरो दस से आठ गया दो हो गया, नौ बच गया, नौ से दो गया तो सात हो गया, यानी कि इतना बचा है। ये तो हमारा वो हो गया क्या, प्रिंसिपल बन गया जाके, ये सब पूरा पेमेंट डाउन पेमेंट देने के बाद। पच्चीस परसेंट का अगर हिसाब से देखते तो पच्चीस चौकू सौ हो गया, यानी कि पच्चीस परसेंट गुड़े में चार जाने थे तो चार बटे में सौ कर देंगे, यानी कि कुल मिलाकर पच्चीस चौकू सौ करेंगे सेवन नाइन टू डबल जीरो। ये क्या आ गया, ये सिंपल इंटरेस्ट आ गया, यानी कि कुल देखते तो हम seven nine two double zero, यानी कि ये सिंपल इंटरेस्ट है और ये प्रिंसिपल है, यानी कि कुल मिलाकर हमें seven nine two double zero गुणे में दो इतना पे करना है विद ब्याज, ठीक है, प्रिंसिपल भी जोड़ लिया ब्याज भी। अब हमें किस्त में करना है लेकिन इतना जमा, तो किस्त देखो डायरेक्ट लिखने का तरीका अभी मैं समझा दूंगा, लेकिन इस तरीके से आप लिखेंगे आप लोग भी आज के बाद अगर आपको नहीं पता है तो। तो दो दूनी चार हो गया, दो सौ हो गया पचहत्तर, यानी कि दो सौ पचहत्तर गुणे में दो का मान हमें दिया गया था seven nine two double zero into में टू, और हमें निकालना था किस्त यानी कि सौ का मान, तो seven nine two double zero गुणे में दो बटे में हो गया टू सेवन फाइव इंटू में टू और ये सौ, तो दो से दो कैंसिल आउट, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ, इधर करेंगे ग्यारह सत्ते सतहत्तर, दो बच गया, ग्यारह दूनी बाईस डबल जीरो, यानी कि जीरो जीरो चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ सौ प्रति एक किस्त जाएगी। अब देखो होता क्या है, किस्तें चार जानी, एक दो तीन चार, ठीक है, साधारण ब्याज है, पिछले साल ले लो चाहे पहले साल, हमें इतना ध्यान रखना है कि इधर भी चार हंड्रेड लिख लेते हैं, ठीक है, पहली साल तो छोड़ दो कुछ भी नहीं, ठीक है, दूसरी साल में जब हम पहुंचते हैं ना तो पच्चीस प्लस हो जाता है इंटू में वन, फिर तीसरी साल में पहुंचते हैं तो पच्चीस गुणे में दो, जब हम चौथी साल में पहुंचते हैं तो पच्चीस गुणे में तीन। तो ये देख लिया मैंने कि चार किस्तें थी तो रेट में तीन का गुणा करके हमें जोड़ना पड़ेगा, इनका सबका सम निकालना था तो सब में डिफरेंस तो सब बराबर है। एवरेज अगर लिखते तो फर्स्ट टर्म प्लस का लास्ट टर्म कितना हो जाएगा, पच्चीस गुणे में तीन बटे में दो, ये एवरेज हो गया। टोटल नंबर कितने, एक दो तीन चार हैं, तो गुणे में चार हो गया, बस ये सम हो गया। इसी का मान हमने ये वाला निकाल लिया था। तो हमने किया क्या यहाँ पर कुछ अलग नहीं किया, आप भी ऐसे ही लिखेंगे, क्योंकि देखो हमने फर्स्ट टर्म लिखा यहाँ पर, फर्स्ट टर्म हंड्रेड हो गया, ठीक है, लास्ट टर्म ये पूरा हो गया, दो से भाग किया ये एवरेज हो गया, चार का गुणा किया तो ये सम बन गया, समझ रहे, क्योंकि चार वार्षिक किस्तें थी, यानी कि हमें एक चीज पता लग गई कि रेट में एक कम करके लास्ट वाला टर्म आएगा, तो तीन का हमने गुणा किया इसीलिए रेट में। तो ये चीज आपको डायरेक्ट लिखनी आनी चाहिए, प्रैक्टिस इस तरीके से कर लो। अगला सवाल।
तीन इकाई की त्रिज्या और आठ इकाई की ऊंचाई वाले एक बेलन के अंदर रखी जा सकने वाली बड़ी से बड़ी सीढ़ी सीधी छड़ की लंबाई बतानी है। हम सीढ़ी पढ़ रहे हैं, देख रहे हो, दिमाग का तो होता है ऐसा ही। तो देखो इस तरीके से बेलन रहा होगा बढ़िया सा, बड़ी से बड़ी हमें छड़ चाहिए, तो सीधी रखते तब तो हाइट ही आंसर आ जाता, हमें इस तरीके से रखनी पड़ेगी। तो यहाँ पर ये 90 डिग्री बनेगा, ये पूरा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, और हाइट कितनी थी, आठ हो गई पूरी, तो ट्रिपलेट अगर लगाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। बात खत्म। अगला सवाल, 408 और 1309 का एचसीएफ हमें ज्ञात करना है, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो सबसे पहली बात उन्नीस, उन्नीस दूनी अड़तीस करेंगे, दो बचेगा, उन्नीस से तो नहीं कट रहा है। और सबसे पहले इक्कीस से भी चेक कर लेते हैं। अच्छा इक्कीस एकम इक्कीस, बचा कितना है उन्नीस, एक सौ अट्ठानवे, यानी कि आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, यानी कि इक्कीस से भी नहीं कटेगा, क्योंकि यहाँ पर आठ चार बारह और सात तीन इक्कीस, सात से भी नहीं कट रहा था इसलिए नहीं कटा, ठीक है। उसके बाद सत्रह आता है, पंद्रह तो आएगा नहीं जब सत्रह से कट जाएगा, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह चौकू अड़सठ हो गया, ठीक है। यहाँ पर करेंगे तो सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस ज़्यादा हो जाएगा, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस हो गया, यानी कि एक सौ उन्नीस ग्यारह बचा, फिर सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस हो गया, यानी कि सतहत्तर बार चला जाएगा, तो आंसर सेवेंटी। अगला सवाल, ए और बी का अनुपात इतना, बी सी का इतना है, ए बी सी का सबका चाहिए, यानी कि ए बी में हमें चार तीन का अनुपात चाहिए, तो चार तीन का, यानी कि यहाँ पर देखो पहली बात तो A is greater than B है, ठीक है, तो ये तो चला गया क्योंकि यहाँ पर ए छोटा लिख दिया था, इसी तरीके से ये भी चला गया। अब इन दोनों में अगर देखते हैं तो चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, चार से तो कटेगा नहीं, पहले चौदह रेशियो तीन आ रहा जो कि नहीं हो सकता, यहाँ से करते तो चार सत्ते अट्ठाईस, चार से तो नहीं काटेंगे, लेकिन सात चौक अट्ठाईस, सात तीन इक्कीस, यानी कि चार तीन आ गया, ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल था सवाल। और देखो इतना भी नहीं कर देना, पूरा हम हटा दें, देखो कितना कर सकते हैं। हमें एक चीज़ पता है, A is greater than B और B is greater than C, ठीक है, तो यानी कि सबसे छोटा सी होगा, तो एक तरफ से देखो छः के बाद अट्ठाईस, ये भी बड़ा होना चाहिए, हटा दो, ये तीनों बड़े लिखे बिल्कुल सही बात, ये छोटा आ गया हटा दो, यानी कि यहाँ पर ये छोटा हो गया हटा दो, कुछ भी नहीं करना था, ठीक है। अगला सवाल, आयुष 9200 में एक पुराना डिजिटल कैमरा खरीदता है और उसकी मरम्मत में 1200 खर्च करता है, कैमरे को इतने में बेचता है तो उसका लाभ परसेंट है। देखो बानवे सौ की चीज़ 1200 में खर्चा किया उसने, तो दो दो चार नौ एक दस, यानी कि इतने का उसने टोटल खर्चा कर दिया, तो ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ से करेंगे तो चार दूनी आठ, चार चौक चौबीस, चार तिया बारह हो गया, तो यहाँ पर पंद्रह हो गया, ये तेरह हो गया, कितने का प्रॉफिट लिया, दो का, किस पर, तेरह पर, गुणे में सौ परसेंटेज के लिए, तो तेरह एकम तेरह हो गया, बचा कितना सात, फिर तेरह छः अठहत्तर ज़्यादा हो जाएगा, तेरह पंजे पैंसठ, आंसर आ गया फिफ्टीन पॉइंट थ्री एट। अगला सवाल।
कोई राशि तीन वर्ष में स्वयं की इतनी गुनी हो जाती है, चक्रवृद्धि ब्याज बताना। देखो तीन वर्ष की बात करें यानी कि प्रिंसिपल पर पावर थ्री और अमाउंट की पावर थ्री ये रहा होगा। तो राशि हमने मान लिया कि P और A का रेशियो अगर हम देखते जाके कुछ भी रहा होगा, लेकिन लास्ट में जब तीन गुना किया गया तो सेवन टू नाइन से तेरह सौ इकतीस हो गया। जब इसका हम क्यूब रूट लेंगे, क्यूब रूट क्यों लेना पड़ा, क्योंकि ये पावर में तीन था, यानी कि ये यहाँ पर सात सौ उनतीस नौ का क्यूब हो गया, या तेरह सौ इकतीस है ना, ग्यारह सौ इकतीस क्या लिख दिया मैंने, ये ग्यारह हो गया, कितना मिला दो, दो बटे में नौ गुणे में सौ, नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह, दो बटे में नौ परसेंट आंसर। आसान था। अगला सवाल, एक व्यक्ति की आय में पहले दस परसेंट की वृद्धि, दस की कमी, उसकी आय में क्या होगा, एक परसेंट की कमी। कभी भी ये देखो दोनों सेम लिखे हैं, ठीक है, और एक में वृद्धि एक की कमी, तो डायरेक्ट रेट का स्क्वायर बटे में सौ कर दो, यानी कि दस का स्क्वायर तो सौ बटे में सौ, ये कैंसिल आउट, और हमेशा क्या आएगी, कमी आएगी, हमेशा कमी आएगी, एक चीज होती है। बाकी नॉर्मल ए प्लस बी वाला फार्मूला होता है ना, ए प्लस बी, यहाँ पर ऐसे कर लो, A plus B, A plus minus B और प्लस माइनस का ए बी इंटू में हंड्रेड, तब भी बात वही है, दस वृद्धि हो गई, माइनस का दस क्योंकि घाटा हो रहा था, प्लस माइनस माइनस दस गुणे में दस बटे में सौ, अब यहाँ पर माइनस का बना जाएगा तब भी बात वही पड़ेगी, ठीक है। अगला सवाल, रोहन का मासिक वेतन इतना बढ़ गया, तो ये तो बहुत आसान सवाल आ गया अब तो। पाँच नौ पैंतालीस, पाँच अट्ठे चालीस, एक बटे में आठ गुणे में सौ, इसका मतलब क्या हो गया, साढ़े बारह परसेंट। अगला सवाल कह रहा था एलसीएम हमें बताना है, और एलसीएम बताने के लिए यहाँ पर करेंगे तो चौदह सत्ते अट्ठानवे हो रहा, ठीक है, और इसमें करेंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच नौ पैंतालीस, इसमें करेंगे तो पाँच गुणे में वन जीरो वन हो रहा है। यानी कि एक ऑप्शन तो आप देखते ही काट सकते हैं ये वाला, क्योंकि पाँच है और एक इवन नंबर है जीरो, तो लास्ट में आना ही आना है। तो सबसे पहले हम पाँच लिख लेते हैं, यानी कि ये पाँच चला गया, ये पाँच चला गया। दूसरे नंबर पे हम सात लिख लेते हैं, तो इसमें सात था, ये चला गया, यहाँ से करेंगे तो ये इसमें तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। फिर यहाँ पर चौदह अगर लिखते हैं तो कुछ आएगा, कुछ भी नहीं आएगा, यानी कि उनतीस गुणे में वन जीरो वन हो गया। अब इनका हमें करना है गुणा, यानी कि सबसे पहले इसी का कर लो, उनतीस से कम उनतीस, उनतीस हो गया। फिर चौदह का गुणा करेंगे तो चौदह नहीं में एक सौ छब्बीस हो गया, हासिल लगा बारह, चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस और बारह चालीस हो गया, हासिल लगा चार, और चौदह नहीं में एक सौ छब्बीस और चार एक सौ तीस हो गया, हासिल लगा तेरह, चौदह दूनी अट्ठाईस में तीन जोड़ा इकतीस और दस इकतालीस हो गया, ठीक है। फिर क्या सात का गुणा करेंगे, सात छक्का बयालीस हो गया, जीरो सात एकम सात हो गया। फिर पाँच का कर दो, पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस, एक इक्कीस हो गया, टू वन जीरो, एक ही ऑप्शन में था, बात खत्म। अगला सवाल करें, चलो फिर तीन अम्ल पी क्यू आर सांद्रता पंद्रह पच्चीस पैंतीस दी गई है, एक्स तीन पाँच के अनुपात में मिलाया जाता है, परिणाम स्वरूप इतनी सांद्रता वाला विलयन प्राप्त होता है, एक्स का मान। देखो कुछ नहीं करना है, केवल हमें इसमें वही लगाना है एवरेज वाला। देखो एक्स हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, ठीक है, इनका एवरेज पंद्रह था, परसेंटेज को भूल जाओ बिल्कुल, पच्चीस हो गया, पैंतीस हो गया, ओवरऑल अट्ठाईस हो गया।
अब यहाँ पर अगर हम देखते तो ये कम लेके आ गया, कितना कम लेके आ गया, पंद्रह, यानी कि तेरह कम लाया, यानी कि टोटल एक्स में गुणा करेंगे यानी कि इतना का इंटू में कम लाया। ये भाई साहब तीन कम लाए, यानी कि तीन का तीन में गुणा करेंगे तो इन तीन का नौ कम लाए। ये भाई साहब ज़्यादा ले आए, कितना, सात ज़्यादा, सात का पाँच में गुणा करेंगे पैंतीस ज़्यादा हो गया। यानी कि हम यहाँ से अगर देखते हैं तो पंद्रह से नौ गया तो छः, यानी कि छब्बीस प्लस का आया। अब ये प्लस का आया ना, यानी कि प्लस का आया, इसीलिए इनको कम लाना पड़ा, इसीलिए इनको कम लाना पड़ा क्योंकि ये प्लस आ गया, इसकी भरपाई नहीं करोगे तो ओवरऑल कैसे रहेगा। यानी कि तेरह एक्स इंटू में छब्बीस हो गया, तो एक्स बराबर कितना रहा होगा, दो लोग रहे होंगे। समझ गए ना बात को भाई। देखो जो ये प्लस हुआ है ना, प्लस हुआ होगा, इसका मतलब यहाँ पर मैनेज नहीं हो पा रही चीज़ें, क्योंकि इनको कम लाना पड़ेगा तभी तो ये मैनेज होगा। तो इतना यहाँ पर कम ला रहे थे, एग्जैक्ट नंबर पता नहीं था, वो इसके बराबर कर दिया, आंसर आ गया। अगर ऐसे नहीं करना चाहते तो पंद्रह एक्स प्लस का पच्चीस तिया पचहत्तर प्लस का पचम पच्चीस और पाँच तिया पंद्रह और दो सत्रह बटे में पाँच तीन आठ और ये एक्स आठ प्लस का एक्स हो गया, बराबर में अट्ठाईस हो गया। अब इसको सॉल्व कर लोगे तब आंसर आ जाएगा, या तो आप ऐसे कर लो, बात वही है। ठीक है, अगला सवाल, किसी वस्तु का अंकित मूल्य ढाई सौ है, अंकित मूल्य पर एक्स परसेंट की छूट के बाद दुकानदार इतने परसेंट का लाभ अर्जित करता है, एक्स बराबर दस है तो बताइए कि वस्तु की लागत कितनी है। यानी कि यहाँ पर दिया गया था दस परसेंट और यहाँ पर दिया था साढ़े बारह परसेंट। ठीक है, अब वो ये कह रहा था अंकित मूल्य का हमें मान दिया गया था, यानी कि एक सौ बारह दशमलव पाँच का हमें मान दिया गया था कितना, ढाई सौ। हमें लागत मूल्य यानी कि नब्बे का मान निकालना था, तो ये एक तो जीरो पहुंच गया, पच्चीस से कम पच्चीस कर देंगे, पच्चीस चौकू सौ हो गया, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, नौ पन्ना पैंतालीस हो गया, पाँच दूनी दस यानी कि दो सौ। हमने ये रेशियो बहुत बार बताया, आपको डायरेक्ट लिखना आना चाहिए मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस में। जो भी प्रॉफिट वाली चीज़ होती है वो इधर आ जाती है, जो भी लॉस वाली होती है या छूट वाली, लॉस वाली नहीं छूट वाली, वो कॉस्ट प्राइस के नीचे आ जाती है। ये रेशियो डायरेक्ट लिखना आना चाहिए आपको, ठीक है। इसमें कोई भी कंजूसी नहीं चलेगी क्योंकि ये टाइम बचाता है और हर लगभग हर शिफ्ट में इस टाइप के सवाल आते हैं, आए हैं और आगे आएंगे भी। चलिए फिर ये तीन दिसंबर का फ़र्स्ट शिफ्ट के पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं और इसको देखते हैं तो जल्दी से जल्दी ख़त्म करते हैं, उसके बाद कुछ नया स्टार्ट करेंगे। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।